क्या आपको वो कार याद है जिसे हमने बिना स्पर्श किए खींचा था? हम उस कार को किसी किताब पर रखकर भी हिला सकते हैं। ऐसा करते समय हम चुंबक को किताब के नीचे रखेंगे और जैसे ही हम चुंबक हिलाएँगे, वैसे ही कार भी हिलेगी। यदि हम चुंबक को इस बर्तन के नीचे रखें तो हम इस खिलौने की नाव को भी हिला सकते हैं। चुंबक की शक्ति हवा, पानी और ठोस पदार्थ के माध्यम से प्रवास करती है। यही गतिविधि अन्य पदार्थों जैसे टेबल, कुर्सी, पत्थर या दीवार आदि के साथ भी करके देखें। रेत में मैग्नेटाइट अर्थात चुंबिच के महीन कण होते हैं, जो चुंबक के द्वारा आकर्षित किए जाते हैं। हम यही कृति किसी फैब्रिकेशन की दुकान में अर्थात जहाँ पर लोहे से जुड़ा काम होता है, वहाँ जाकर कर सकते हैं। वहाँ हम चुंबक की सहायता से ज़मीन पर पड़ा लोहे का बुरादा उठा सकते हैं। हमने जाना कि चुंबक वह अदृश्य शक्ति है जो आकर्षित करने के लिए या प्रतिकर्षण के लिए जिम्मेदार होती है। यदि हम दो चुंबकों के बीच में अपनी उंगलियों को रखेंगे तो हम इस शक्ति को महसूस कर सकते हैं। पर क्या हम इसे देख सकते हैं? हमने पहले इकट्ठा किया हुआ लोहे का बुरादा उस सफ़ेद कागज़ पर छिटक दे। हम देख सकते हैं कि कागज़ के नीचे रखे चुंबक के उत्तर और दक्षिण ध्रुव के आसपास ये बुरादा रेशा बनाता है। इस रेशाओं को चुंबकीय क्षेत्र की रेशाएँ कहा जाता है। क्या आप बता सकते हैं कि इन रेशाओं की किनारे की ओर भीड़ क्यों है? क्योंकि अन्य स्थानों की अपेक्षा इस स्थान पर शक्ति अधिक मात्रा में होती है। अगर हम लोहे के बुरादे को किसी पारदर्शी बर्तन में रखें और उसके ऊपरी दीवार पर चुंबक रखें, तब बड़ी खूबसूरत तीन आयाम वाली चुंबकीय क्षेत्र की रेशाओं को देखा जा सकता है। इसी कृति को अलग-अलग प्रकार, आकार और माप के चुंबकों के साथ दोहराएँ और ऐसा करते समय चुंबक को कागज़ के नीचे रखें। भिन्न-भिन्न रचनाएँ बनाकर देखें। आप ध्रुवों का स्थान बदल सकते हैं। यदि आप चाहें तो लोहे का बुरादा भी स्वयं बना सकते हैं। इसके लिए आपको कील और नत्थी की आवश्यकता होगी। चुनौती स्वीकारें। चुंबकीय प्रभाव को ठोस, द्रव और गैसीय माध्यम में महसूस किया जा सकता है। क्या वो शून्यक में भी महसूस होता है?
चुंबक हवा, ठोस पदार्थ और द्रव पदार्थ इन माध्यमों में कार्य करते हैं। चुंबकीय क्षेत्र को हम लोहे के बुरादे की सहायता से प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं।